दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में ठंड का बढ़ेगा असर, 102 दिनों में गिरेगा पारा। जी हां, राजधानी पटना सहित बिहार के 19 जिलों में ठंड का प्रकोप जारी है। 19 जिलों में पूर्वा हवा के प्रभाव से दिन का मौसम गर्म बना हुआ है। मौसम विभाग के मुताबिक दिन और रात के तापमान में काफी अंतर रहेगा। पूर्वा हवा उत्तरी और दक्षिणी हिस्से से बह रही है। मौसम विभाग की माने तो 28 नवंबर तक पटना, गया, नालंदा से पूरा बेगूसराय, बक्सर, भोजपुर सहित 19 जिलों में रात का पारा 10 से 14 डिग्री रहेगा। पूर्वी पश्चिमी चंपारण, सिवान, दरभंगा, वैशाली सहित 19 जिलों में रात का तापमान 14 से 16 डिग्री के बीच रहने का अनुमान है। उत्तर बिहार के कई जिलों में धुंध भी देखी जा रही है। वहीं देर रात से धुंध छाना शुरू हो जाता है। अगली बड़ी खबर, बिहार में दो दिन में पाँच सौ तिरासी मासूम अस्पताल में भर्ती। पटना में प्रदूषण बढ़ा रहा निमोनिया का खतरा, बिहार के सभी अड़तीस जिलों में अलर्ट। जी हाँ, बिहार में मासूमों के फेफड़े पर अटैक हो रहा है। मौसम में बदलाव के साथ हवा में धूलता प्रदूषण का जहर सेहत पर भारी पड़ रहा है। आंकड़ों के अनुसार दो दिन के अंदर पटना में पाँच सौ तिरासी मासूम सरकारी और निजी अस्पताल में भर्ती हुए हैं। इन्हें सांस लेने में समस्या के साथ ही बुखार की शिकायत अधिक है। डॉक्टरों का कहना है कि मौसम की मार के साथ प्रदूषण निमोनिया दे रहा है। इसे लेकर सरकार ने राज्य के सभी सरकारी अस्पतालों को अलर्ट पर रखा है। आपको बता दें कि बिहार सरकार निमोनिया को लेकर अभियान चला रही है। 12 नवंबर से 28 फरवरी तक निमोनिया को लेकर विशेष अलर्ट है। निमोनिया का अटैक सबसे अधिक पाँच साल के कम उम्र के बच्चों पर होता है। बच्चों में मौत का यह बड़ा कारण होता है। डॉक्टरों का कहना है कि लक्षण दिखते ही तत्काल बच्चों को नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र ले जाए, जिससे खतरा टाला जा सके। राज्य स्वास्थ्य समिति का कहना है कि निमोनिया को लेकर राज्य के सभी अड़तीस जिलों को अलर्ट किया गया है। अगली बड़ी खबर, अब हर बुधवार जनता दरबार लगाएंगे बिजली इंजीनियर, तुरंत होगा उपभोक्ताओं की शिकायत का समाधान। जी हां, उपभोक्ताओं की शिकायत का निपटारा करने के लिए बिजली इंजीनियर हर बुधवार को जनता दरबार लगाएंगे। विद्युत अंचल कार्यालय में सुबह ग्यारह बजे से एक बजे तक यह जनता दरबार लगेगा, जहां उपभोक्ता अपनी शिकायत का त्वरित निपटारा कराएंगे। जनता दरबार लगाए जाने की जानकारी कंपनी की ओर से आम उपभोक्ताओं को दी जाएगी, ताकि अधिक से अधिक लोग इसमें आकर अपनी शिकायतों का निपटारा करा सके।
बिहार अध्यक्ष जायसवाल का बड़ा बयान, कहा अगले साल तक हर व्यक्ति को देंगे घर, शौचालय और बिजली। जी हाँ, बिहार में प्रदेश भाजपा अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल ने कहा कि बिहार में हमने मुख्य रूप से सड़क, बिजली और अस्पताल को लेकर काम किया है। हम 2022 तक प्रत्येक व्यक्ति को अपना घर, शौचालय और बिजली देंगे। हमने चुनावी घोषणा पत्र में बिहार में निःशुल्क टीकाकरण का वादा किया और निभाया। ऐसा वादा अमेरिका नहीं कर सका था। भाजपा की नीति और प्रधानमंत्री के नेतृत्व में देश के लिए मुफ्त टीकाकरण अभियान चलाया। अगली बड़ी खबर, पाँच साल बाद बिहार लौटेंगे आईपीएस शिवदीप लांडे, इनके नाम से तर तर कांपते हैं अपराधी। जी हाँ, सुपर कॉप के नाम से मशहूर शिवदीप लांडे उन आईपीएस अफसरों में शामिल है जिनके नाम से अपराधी के पैर कांपते हैं। बिहार कैडर के आईपीएस शिवदीप लांडे अभी मुंबई में पुलिस क्राइम ब्रांच में डीआईजी के पद पर है। वहीं अब पाँच साल के डेपुटेशन ड्यूटी के बाद वापस बिहार लौट कर आ रहे हैं। जानकारी के अनुसार दिसंबर के पहले सप्ताह से वो बिहार में अपनी सेवा देने लगेंगे। आपको बता दें कि बिहार पुलिस में ऐसे कई अफसर हैं जिनका नाम और चेहरा लोगों को बखूबी याद है। बता दें कि इन्हीं में से एक अफसर है बिहार कैडर के आईपीएस शिवदीप लांडे। फिलहाल वो अपने गृह राज्य महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई में पुलिस क्राइम ब्रांच में डीआईजी के पद पर पोस्टेड है। बता दें पटना में सिटी एसपी रहने के अलावा शिवदीप लांडे अररिया और रोहतास में भी पुलिस अधीक्षक रह चुके हैं। बड़ी खबर, सरकारी नौकरी का सपना देख रहे अभ्यर्थियों को बड़ा झटका, सरकार ने रद्द की बहाली प्रक्रिया। जी हाँ, बिहार में राज्य स्वास्थ्य समिति ने राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत सीनियर लैब टेक्नीशियन की चल रही बहाली प्रक्रिया को रद्द कर दिया है। इस बहाली के लिए पिछले साल विज्ञापन निकाला गया था। मिली जानकारी के मुताबिक 9 अप्रैल 2020 तक अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन लिए गए थे। कुल 20 खाली पदों को भरने के लिए ऑनलाइन आवेदन मांगा गया था। इस आधार पर 111 अभ्यर्थियों को शॉर्टलिस्ट किया गया था। आपको बता दें कि शॉर्टलिस्ट किए गए अभ्यर्थियों की काउंसलिंग इस साल फरवरी में 18 से 19 फरवरी को हुई थी। अभ्यर्थी रिजल्ट का इंतजार कर रहे थे, लेकिन इसी बीच विज्ञापन और नियोजन प्रक्रिया रद्द कर दी गई है। अगली बड़ी खबर, रेलवे ने दी बड़ी राहत, 400 प्रतिशत तक घटाया प्लेटफॉर्म टिकट का दाम, अब इतने में मिलेगा टिकट। जी हाँ, भारतीय रेलवे ने अपने यात्रियों को बड़ी राहत दी है। रेलवे ने 400 प्रतिशत प्लेटफॉर्म टिकट का दाम घटा दिया है, यानी अब प्लेटफॉर्म टिकट पचास रुपये की जगह दस रुपये में मिलेगी। रेलवे का यह आदेश कल यानी 25 नवंबर से ही लागू हो गया है। कोरोना महामारी के चलते भीड़ कम करने के लिए रेलवे ने प्लेटफॉर्म टिकट पचास रुपये कर दी थी, लेकिन अब धीरे-धीरे कोरोना स्थिति में सुधार हो रहा है, जिसकी वजह से रेलवे ने कुछ शर्तों के साथ लागू की गई पाबंदियों में ढील देना शुरू कर दिया है।
अगली बड़ी खबर, बिहार में आंगनबाड़ी केंद्रों में होगी प्री नर्सरी व नर्सरी की पढ़ाई, सरकार ने शिक्षा विभाग को दिया यह आदेश। जी हाँ, बिहार के सभी एक लाख पंद्रह हजार आंगनबाड़ी केंद्रों को प्री नर्सरी और नर्सरी स्कूलों में तब्दील करने की तैयारी तेज हो गई है। सरकार ने आंगनबाड़ी केंद्रों को नजदीकी प्राथमिक विद्यालयों के साथ संबंध करने का आदेश सभी जिलों को दिया है। आपको बता दें कि आंगनबाड़ी केंद्रों पर कार्यरत सेविकाओं को प्री नर्सरी में दाखिल बच्चों को पढ़ाने सिखाने संबंधी प्रशिक्षण भी दिया जाएगा। प्रशिक्षण में इन्हें बच्चों को खेल खेल में पढ़ाने का तरीका बताया जाएगा। इन्हें सिखाया जाएगा कि कैसे गीत, कविताएं और कहानियां शिक्षा का आधार बन सकती है। आंगनबाड़ी सेविकाओं को यह भी बताया जाएगा कि उनके कार्य का मूल्यांकन कैसे किया जाएगा, ताकि वे ये सुनिश्चित कर सके कि उनका पढ़ाया हुआ बच्चों की समझ में आया भी या नहीं। अगली बड़ी खबर, केंद्रीय कैबिनेट का बड़ा फैसला, अब मार्च 2022 तक मिलेगा गरीबों को मुफ्त में राशन। जी हाँ, केंद्रीय कैबिनेट की बैठक में बड़ा फैसला लिया गया है। अब गरीबों को मुफ्त राशन मार्च तक मिलेगा। बता दें कि कोरोना काल के दौरान प्रधानमंत्री ने गरीबों को निःशुल्क योजना शुरू की थी। बैठक के दौरान केंद्रीय कैबिनेट ने अगले साल मार्च तक प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के विस्तार को मंजूरी दी है। बता दें कि यह योजना 30 नवंबर को समाप्त होने वाली थी। इस योजना के तहत सरकार लगभग 80 करोड़ एनएफएस लाभार्थियों को 5 किलो खाद्यान्न मुफ्त प्रदान करती है। अब इसे मार्च 2022 तक के लिए बढ़ा दिया गया है। बताया जा रहा है कि इससे केंद्रीय राजस्व पर तिरपन हजार तीन सौ चौवालीस करोड़ रुपए का भार पड़ेगा। अगली बड़ी खबर, देश का पहला डिजिटल सदन बना बिहार विधान परिषद, टैब से लैस हुए माननीय। जी हाँ, बिहार विधान परिषद के कार्यकारी सभापति नवदेश नारायण सिंह ने कल नेशनल ई विधान एप्लीकेशन का उद्घाटन किया। इस मौके पर कार्यकारी सभापति ने कहा कि सदन के सदस्यों को अपने संसदीय दायित्वों के निर्वहन के लिए अत्याधुनिक सुविधाएं प्रदान की जा रही है। बिहार विधान परिषद का शीतकालीन सत्र अब बिल्कुल बदला बदला नजर आने वाला है। संपूर्ण सदन को हाईटेक बनाने की दिशा में कदम उठाए जा रहे हैं। आपको बता दें कि बिहार विधान परिषद पेपरलेस बनने वाला देश का पहला सदन बन गया है, जहां की कार्रवाई पूरी तरह डिजिटल माध्यम से होगी। अगली बड़ी खबर, नव नियुक्त शिक्षकों को जल्द मिलेगा ज्वाइनिंग लेटर, शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी का ऐलान। जी हां, शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा कि शिक्षक बहाली के चयनित सूबे के सभी अभ्यर्थियों को एक साथ ज्वाइनिंग लेटर दिया जाएगा। इस काम में भले ही थोड़ी देरी हो रही है, लेकिन सभी काम दुरुस्त किए जा रहे हैं। उन्होंने बताया कि जल्द ही नियुक्ति पत्र देने की तैयारी अपने अंतिम चरण में है। बता दें कि शिक्षा मंत्री बुधवार को यह आश्वासन चयनित अभ्यर्थियों के समूह को दिया। वो जदयू के पंद्रह साल पूरे होने पर आयोजित कार्यक्रम में शामिल होने बिहार शरीफ गए हुए थे। वहीं उक्त बातें कही। इस दौरान शिक्षक बहाली में चयनित दर्जनों अभ्यर्थियों ने उनसे मुलाकात की।
अगली बड़ी खबर, दूसरे राज्यों में बाल मजदूरी करने वाले मासूमों को छुड़ाएगी सरकार, तैयार किया ये खास प्लान। जी हाँ, देश के अन्य राज्यों में काम करने वाले बिहारी बाल श्रमिकों को छुड़ाने के लिए विशेष अभियान चलाया जाएगा। इस काम में श्रम संसाधन विभाग ने समाज कल्याण विभाग की सहायता लेने का निर्णय लिया है। विभाग ने इसकी कवायद शुरू कर दी है। चार राज्यों को इस बाबत पत्र भी लिखा है। अधिकारियों से मिली जानकारी के अनुसार दूसरे राज्यों में काम करने वाले बाल श्रमिकों की रेकी की जाएगी। इसके बाद बच्चों को छुड़ाने के लिए संबंधित राज्य के श्रम संसाधन विभाग से सहयोग लिया जाएगा। विभाग ने इस बात केंद्र सरकार को पत्र भी लिखकर रेलवे में बाल श्रमिकों की निगरानी बढ़ाने के लिए सहयोग मांगा है, ताकि बिहार से बच्चों को बाहर ले जाने वाले गिरोह या उनके माता-पिता पर निगरानी की जा सके। अगली बड़ी खबर, बिहार में शराब पीने वालों को अब प्राइवेट जॉब भी नहीं मिलेगी, नीतीश सरकार ने कर ली है तैयारी। जी हां, बिहार सरकार ने शराबबंदी कानून को पालन कराने के लिए सख्ती बरत रही है। बता दें, अब बिहार में शराबियों को नौकरी नहीं मिलेगी, वहीं प्राइवेट सेक्टर में भी शिकंजा कसा जा रहा है। सरकार की सख्ती के बाद आदेश जारी कर अफसरों को जवाबदेह बनाया जा रहा है। इस दौरान बिहार के सभी अड़तीस जिलों में प्रशासन की सख्ती दिख रही है। आपको बता दें कि सीएम नीतीश कुमार ने सोमवार को कहा था कि शराब की सूचना होगी तो पुलिस कहीं भी छापेमारी कर सकती है। अधिकारियों ने बताया कि शराब की हिस्ट्री रखने वालों को नौकरी नहीं दी जाएगी। कर्मचारियों से शपथ लेने को कहा जा रहा है जिससे कोई शराब नहीं पिए। अफसरों को जवाबदेह बनाया जा रहा है ताकि प्राइवेट सेक्टर में भी शराब को लेकर सख्ती बरती जा सके। इसके लिए भविष्य में और सख्ती की तैयारी चल रही है। बिहार के सभी जिलों में शराब को लेकर अलग-अलग रणनीति तय की जा रही है। अगली बड़ी खबर, बिहार में अब नहीं चला सकेंगे दूसरे राज्य के नंबर वाली गाड़ी, जानिए जुर्माने का नया नियम। जी हां, झारखंड या देश के अन्य राज्यों का नंबर लेकर बिहार में गाड़ी चलाने वाले सतर्क हो जाए। दूसरे राज्यों का नंबर लेकर लोग बिहार में अब गाड़ी नहीं चला सकेंगे। बिहार में गाड़ी चलाने के लिए यह जरूरी है कि राज्य का स्थायी नंबर हो। ऐसा नहीं करने वालों पर पाँच हजार का जुर्माना लगाया जाएगा। परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल ने कहा कि झारखंड या देश के अन्य राज्यों से निबंधित वाहनों का बिहार में अवैध रूप से स्थायी तौर पर परिचालन करने वाले वाहन मालिकों पर कार्रवाई की जाएगी। सभी डीटीओ, एमवीआई और ईएसआई को विशेष अभियान चलाकर कार्रवाई करने का निर्देश दिया गया है। परिवहन सचिव ने कहा कि टैक्स चोरी के उद्देश्य से व अन्य कारणों से वाहन मालिक लग्जरी और अन्य वाहनों का रजिस्ट्रेशन झारखंड से कराते हैं और चोरी छिपे स्थायी तौर पर बिहार में परिचालन करते हैं। यह मोटर वाहन अधिनियम का उल्लंघन है। इससे बिहार को राजस्व का नुकसान हो रहा है। झारखंड या अन्य राज्य के वास्तविक वाहन मालिकों को परेशान होने की जरूरत नहीं है। वे अपना पेट्रोल पंप रसीद, ड्राइविंग लाइसेंस, टोल प्लाजा का रसीद, आधार कार्ड या अन्य कोई प्रमाण पत्र दिखाकर झारखंड या अन्य राज्य से आने का सबूत दिखाएंगे तो उन्हें फाइन नहीं लगेगा।
अगली बड़ी खबर, होटल में ठहरना है तो देना होगा शराब न पीने का शपथ पत्र, मेहमानों से भी कराना होगा नियमों का पालन। जी हाँ, यदि आप होटल में ठहरने या किसी कार्यक्रम आयोजित करने के लिए बुकिंग कराते हैं तो इससे पहले आपको इस आशय का घोषणा पत्र होटल मालिक को देना होगा कि वे शराब नहीं पिएंगे, उनके कार्यक्रम में भाग लेने वाले भी शराबबंदी का अनुपालन करेंगे। यदि किसी होटल या बैंक्वेट हॉल में शराब बरामद होती है तो इसकी सूचना मालिक को पुलिस को देनी होगी। यदि ऐसा नहीं करते तो उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। साथ ही शादी समारोह में भी आप पुलिस प्रशासन नजर रखेगा ताकि वहां शराब की पार्टियां या सेवन लोग नहीं कर सके। आपको बता दें कि शराबबंदी कानून का कड़ाई से पालन कराने तथा लोगों को इस संबंध में आवश्यक जानकारी हेतु सरकार द्वारा टोल फ्री नंबर जारी किया गया है। इसका number one double five four five और one eight double zero three four five six two six eight है। कोई भी व्यक्ति इस संबंध में आवश्यक सूचना या जानकारी इस नंबर पर दे सकते हैं। शिकायत करने वाले तथा सूचना देने वाले व्यक्ति का नाम पता गुप्त रखा जाएगा। शराब पीने और बेचने वालों की सूचना या शिकायत करने वाले व्यक्तियों का नाम पता गुप्त रखा जाएगा। किसी को बताया नहीं जाएगा, बल्कि ऐसे व्यक्तियों को इनाम भी दिया जाए। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में फिलहाल आपके जिले में ठंड बढ़ी है या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।